आप सबको सलाम अलैकुम। दो हज़ार सोलह में मैंने ऑस्ट्रेलिया से अपने एक दोस्त से Aventus मंगवाया था। मुझे Aventus की खुशबू का थोड़ा बहुत आइडिया था, लेकिन मुझे 2016 बैच जब मिला, मैंने उस खुशबू को तीन साल तक चलाया। 2019 आप कह सकते हैं अगस्त सितंबर में मेरा Aventus वो ख़त्म हुआ। तो अब जब नया Aventus मैंने ट्राई किया एक दोस्त के पास, तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग 2019 बैच, 2018 थोड़ा बहुत ठीक है, 2019 तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग। तो मुझे फिर Aventus के ऑल्टरनेट्स पे, उसके clones के ऊपर जाना पड़ा, जिसकी वजह से मैंने एवेन्यू ख़रीदा Perfume फॉर्म में। उसके बाद उसका अतर, ये तो अभी मैंने रिसेंट परचेज़ किया है एवेन्यू। मैंने Pour Lui zebra परचेज़ किया rasasi का, अल हरमैन का लवेंचर परचेज़ किया, उसके बाद मैंने अल दुर अल मकनून परचेज़ किया, और 2017 में तकरीबन मैंने जानान परचेज़ किया था। तो आप कह सकते हैं कि Aventus के 2016 Aventus के चक्कर में मैंने चार से पाँच परफ्यूम्स ट्राई किए जो कि Aventus के करीब करीब हों, Aventus का Clone हो। लेकिन Aventus एक ऐसा Perfume है कि उसका Clone 80 परसेंट तो बनाया जा सकता है, इससे ज़्यादा बहुत ही मुश्किल है। अगर आप ऊपर आते हैं 90 95 तो फिर वल्लाह आलम उसमें ऐसा क्या प्रॉब्लम हो जाता है कि उसकी लॉन्जिविटी का इशू हो जाता है। लाइक मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, ये लताफ़ा का Perfume है अल दुर अल मकनून, अल दुर अल मकनून, ये सोलह सौ रुपये का है, लेकिन आप यकीन करें कि ये 2016 बैच के सबसे ज़्यादा करीब है। स्मोकी, पाइनएप्पल, हर लिहाज से ये उसके करीब है, बट दो घंटे से ऊपर इसकी परफॉर्मेंस नहीं है। मैंने ये रखा हुआ है, मैं इसको जब Aventus के बहुत ज़्यादा मज़ा लेना होता है ख़ुद ही एक घंटा दो घंटे के लिए, तो मैं इसको ज़रूर लगाता हूँ, इससे मैं Aventus का एंजॉय कर लेता हूँ। मैंने जो चार पाँच छः Aventus इस्तेमाल किए, Aventus का Clone, सॉरी Aventus के clones इस्तेमाल किए, क्योंकि मेरा जब 2016 बैच ख़त्म हुआ तो लिटरली मैं पागल हो गया था Aventus के लिए। 2016 बैच में अभी भी ढूंढ रहा हूँ सिक्सटीन डी ज़ीरो वन, वो मुझे कहीं से मिल गया ओरिजिनल, तो मैं ख़रीद लूँगा उसको और ज़रूर ख़रीदूँगा इंशाल्लाह। लेकिन जब तक नहीं मिलता नया बैच तो मैं कभी परचेज़ नहीं करूँगा, पैसे ज़ाया करने वाली बात है, महंगा भी हो गया और काफ़ी ज़्यादा उसका जूस डाउन भी कर दिया गया है, वो परफॉर्म नहीं कर पाता। अब उसमें स्मोकीपन भी वो नहीं रहा जो 2016 में था। तो मैंने जो अभी तक सारे इसके इस्तेमाल किए हैं परफ्यूम्स Aventus के clones के लिहाज से बात की जाए, तो जो मुझे सबसे ज़्यादा क्लोज और सबसे ज़्यादा आप कह लें कि 2016 बैच के टक्कर का वो सिर्फ और सिर्फ एक Perfume लगा और वो ये था rasasi Pour Lui zebra. ये है नाइन थ्री सेवन फाइव इसको कहते हैं, बहरहाल rasasi Pour Lui zebra इसका नाम है। ये मुझे उसके सबसे ज़्यादा क्लोज लगा जो कि 2016 की टक्कर का है। But the only problem is performance. 2016 batch जो है सिक्सटीन डी ज़ीरो वन की बात कर रहा हूँ, वो परफॉर्म करता है 12 घंटे प्लस। आपने कपड़ों पे लगा लिया, आप उन कपड़ों को क्लोजेट में लटका दें, नेक्स्ट डे आप क्लोजेट खोलेंगे तो आपको Aventus की खुशबू आ रही होगी। तो इसका सिर्फ और सिर्फ एक प्रॉब्लम है परफॉर्मेंस का। ये खुशबू उसको टक्कर देती है। इसका स्टार्ट Bergamot के साथ स्टार्ट होता है, पाइनएप्पल इसमें थोड़ा सा कम है, लेकिन तकरीबन एक घंटे के बाद जब इसका वो सारा फेज़ निकल जाता है Bergamot का, फिर उसके बाद ब्लैक करंट का जो कि बबल गमी टाइप एक उसमें फेज़ आता है Aventus में, थोड़ा सा आता है लेकिन आता ज़रूर है, और जैस्मिन का <clears throat> जो इसका तीसरा फेज़ है वो चलता तो घंटा दो घंटे है मैक्सिमम, यानी टोटल इस Perfume की तीन घंटे लॉन्गजिविटी आप कर लें। ये है भी फिफ्टी एम एल की बॉटल है, ये महंगा भी काफ़ी ज़्यादा है, मतलब चार हज़ार रुपये का फिफ्टी एम एल है, लेकिन ये Aventus को टक्कर देता है। यस, ये Aventus को हर लिहाज से टक्कर देता है। ओनली प्रॉब्लम इज़ परफॉर्मेंस. ये तीन घंटे से ऊपर नहीं चलता। स्टार्ट में इसके Bergamot और थोड़ा सा आप कह लें कि लेमन है, लेकिन Bergamot प्रोमिनेंट है जो इसको सिट्रसी बनाता है। सेकंड फेज में इसके बबल गम टाइप और जैस्मिन है जो कि इसका Aventus के बिल्कुल क्लोज है। जो थर्ड फेज है इसका स्मोकी फेज, वो बहुत ही ज़्यादा क्लोज है वुडी स्मोकी, जो कि 2016 की एक क्वालिटी थी कि उसमें जो Birch टार प्लस एक डार्क वुडी स्मोकी खुशबू थी वो इसके अंदर आपको मिलेगी, लेकिन परफॉर्मेंस तीन घंटे है। आप इसको बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करेंगे, इस Perfume को बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे, लेकिन तीन घंटे से ऊपर आप, तीन घंटे के बाद आप इसको रीअप्लाई कर सकते हैं। तो मेरे कागज़ों में ये Aventus की टक्कर का ज़रूर है, उससे बढ़ के नहीं है, उसकी टक्कर का ज़रूर है, लेकिन परफॉर्मेंस का इशू इसके अंदर आता है। तो मैं यही जब से मैं मतलब Aventus के clones के चक्कर में पड़ा हूँ तो मैंने यही चीज़ नोट किया कि 80% Aventus के क्लोज रहेगा तो परफॉर्मेंस ठीक रहेगी, जैसे ही वो ऊपर जाना चाहेगा 90 95 की तरफ, फिर उसकी परफॉर्मेंस डाउन होना शुरू हो जाती है। वल्लाह आलम अब इसके पीछे क्या साइंस है, क्या इशू है। सेम इसके साथ है, ये बहुत ज़्यादा क्लोज है, बहुत ही ज़्यादा क्लोज है, लेकिन परफॉर्मेंस तीन घंटे है। तो ये मेरा फेवरेट Perfume भी है आजकल Aventus के बाद। Aventus नहीं है तो Aventus आएगा तो फिर देखेंगे इसका क्या करना है। ये मैं लगाता हूँ रात के टाइम लगा लेता हूँ जब मैंने Aventus को थोड़ा एंजॉय करना होता है। एसी वाला रूम है, तीन साढ़े तीन घंटे मुझे दे देता है, मैं एंजॉय कर लेता हूँ उसको। तो ये था जी Rasasi का Pour Lui Zebra. Thank you so much.